Hey guys, a very good वाला गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी? मैं रिया राठौड़ एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ UP Exams Wallah YouTube channel पर, और ये उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे, आप लोग की स्टडी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। सात बज रहे हैं, करंट अफेयर का एक बहुत प्यारा सा हम लोगों का सेशन होता है और हम हमेशा आपसे कहते हैं आप जिस भी किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो जिसमें आपका जीके जीएस वाला पोर्शन आता है, बेटा करंट अफेयर के जो मार्क्स होते हैं या फिर करंट अफेयर के जो क्वेश्चन होते हैं वो भी आप लोगों के उसमें क्या हो जाते हैं, ऐड हो जाते हैं, तो मतलब फ्री के मार्क्स होते हैं ओवरऑल हम ये कहना चाहते हैं। तो जितने भी लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं सभी का स्वागत है। मैं देख रही थी बहुत सारे बच्चे थे लेकिन हम लेट हो गए, मैं उसके लिए बिल्कुल माफ़ी चाहूँगी। ठीक है, रणवीर है, रिया है, इसके अलावा वायरल मोटिवेशन है, यशोदा है, जूही है, हेमंत है, गुड़िया है, अंशुल है, प्रियंका हमारे साथ हैं, पांडे जी हैं, कुणाल हैं, बेटा सभी का स्वागत है। ठीक है, शुरू किया जाए आज का सेशन, शुरू किया जाए, शुरू किया जाए, शुरू किया जाए, क्योंकि आप सब जानते हैं पढ़ते और सीखते हम लोग बहुत कुछ है और समय हमारे पास जो होता है वो बहुत कम होता है। चलो सबसे पहले आपकी बूस्टर डोज होनी है, उसके बाद आपकी अपडेटेड न्यूज़ है, अपडेटेड न्यूज़ के बाद फरवरी 2023 के क्वेश्चंस हैं और उसके बाद हम आपको रिवीजन कराएंगे 8 जनवरी 2024 का, यानी कि परसों वाली क्लास का, मंडे वाली क्लास का। और आज का पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर बूस्टर डोज का ये रहा। क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि कौन सी पुस्तक रस्किन बॉन्ड द्वारा नहीं लिखी गई है, तो रस्किन बॉन्ड की कौन सी पुस्तक है इनमें से जो कि नहीं है? रोड्स टू मसूरी है, the room on the roof है, ब्लू अम्ब्रेला है, मिडनाइट चिल्ड्रन। तो इनमें से कौन सी ऐसी बुक है जो कि किसकी नहीं है, जो कि रस्किन बॉन्ड की नहीं है? अभी रिसेंटली रस्किन बॉन्ड की एक बुक हम लोगों ने पढ़ी थी, शायद आपको याद होगा, the girl on the tunnel. अच्छा मैम क्लास रिकॉर्डेड नहीं है ना? बेटा रिकॉर्डेड है, हाँ करंट अफेयर की क्लास भी रिकॉर्डेड होती है। चलें, हाँ जी, 1981 इनको बुकर प्राइज मिल चुका है। 1981, 1981 Booker prize, Booker prize 1981 Booker prize. और ये जो मिडनाइट चिल्ड्रन है ये किसकी है? सलमान रुश्दी, सलमान रुश्दी। तो आंसर आपका क्या बन गया? ऑप्शन डी वाला। बाकी तीनों के तीनों किसकी हो जाएंगी? बाकी तीनों के तीनों रस्किन बॉन्ड की हो जाएगी। सिर्फ मिडनाइट चिल्ड्रन की अगर हम बात करते हैं तो मिडनाइट चिल्ड्रन किसकी है? तो मैम ये हो जाएगी सलमान रुश्दी। अगला क्वेश्चन है, मार्शल लॉ की अवधारणा जो मूल अधिकारों को प्रतिबंधित करती है ये किस देश से ली गई है? कभी कभी ऐसा बोलते हैं ना मार्शल लॉ लग गया है, तो मार्शल लॉ की अवधारणा जो कि मूल अधिकारों को प्रतिबंधित करती है ये किस देश से ली गई है? यूके है, चाइना है, जापान है, या फिर अगर हम बात करें यूएसएसआर।
हाँ जी, सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि जब हम मौलिक अधिकारों की बात करते हैं तो आप क्या कहते हो कि मैम जो मौलिक अधिकार हैं या जिनको हम फंडामेंटल राइट कहते हैं, मौलिक अधिकार कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट थ्री, पार्ट थ्री कहाँ से कहाँ तक, आर्टिकल ट्वेल्व से लेकर के थर्टी फाइव तक। हम लोगों ने मौलिक अधिकार लिए कहाँ से हैं? तो मैम अमेरिका से हमने मौलिक अधिकारों को लिया है, अमेरिका से, ठीक है, अमेरिका से। लेकिन बात हो रही है यहाँ पर मार्शल लॉ की, तो जो मार्शल लॉ है इसकी अवधारणा हम लोगों ने कहाँ से ली है? तो करेक्ट आंसर आपका क्या बनता है, यूके से। अच्छा, जब भी मौलिक अधिकारों का वायलेशन होता है तो बोलते हैं ना कि आर्टिकल थर्टी टू का हम लोग क्या करते हैं, इस्तेमाल करते हैं, या तो हाई कोर्ट या फिर आप कहते हो सुप्रीम कोर्ट। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि हाई कोर्ट का वर्णन आपको कॉन्स्टिट्यूशन के किस आर्टिकल में मिलेगा और सुप्रीम कोर्ट जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन को, कॉन्स्टिट्यूशन के कौन से आर्टिकल में आपको देखने को मिलेगा? हाँ जी, सुप्रीम कोर्ट 124 है, सुप्रीम कोर्ट आर्टिकल कौन सा हो जाएगा, 124। वहीं अगर हम बात कर दें हाई कोर्ट की तो आर्टिकल कौन सा होगा, आर्टिकल हो जाएगा 214। तो आपको ये दोनों आर्टिकल क्या होने चाहिए, पता होने चाहिए। हाँ, 12 से 35 ही तो है बेटा, 12 से 35 ही तो है। डन है। संशोधन का अधिकार सिर्फ संसद को है आर्टिकल 368 के तहत। अगर हम बात करें कि मौलिक अधिकारों में संसद, संशोधन कौन करेगा, संशोधन, संशोधन तो आप कहते हैं मैम संसद करेगी, लेकिन किस आर्टिकल का इस्तेमाल करेगी, 368 का इस्तेमाल करेगी, आर्टिकल 368 का इस्तेमाल। यूके एकदम आपका 110% करेक्ट आंसर है, यूके बिल्कुल एकदम आपका ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी का उद्गम स्थल जो है वो राजस्थान में है? आपके सामने चार नदियां हैं, चारों नदियों की अगर हम बात करते हैं तो कौन सी ऐसी नदी है जिसका उद्गम स्थल जो है वो राजस्थान में है? माही है, तापी है, नर्मदा है। चाहे माही की बात करो, चाहे तापी की बात करो, चाहे नर्मदा की बात करो, आपको पता होना चाहिए कि कहाँ से निकलती है ये, तो एमपी से। तो करेक्ट आंसर आपका क्या बन जाएगा बेटा? करेक्ट आंसर आपका बनता है बनास, यानी ऑप्शन हमारा जो है वो डी बिल्कुल एकदम करेक्ट आंसर है, बनास। ठीक है, हाँ जी, राजसमंद जिले से निकलती है बनास की अगर हम बात करें तो बनास। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर जो है वो ये रहा, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का लिंगानुपात जो है वो क्या था? मैंने आपको ऑलरेडी बताया था सेंसस कि भाई सबसे पहली जो होती है मतलब आफ्टर स्वतंत्रता 1951, फिर 61, 71, 81, 91, 2001 और 2001 के बाद 2011। ठीक है, चंद्रमौली साहब जो है वो जनगणना आयुक्त थे।
तो 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का लिंगानुपात क्या है? तो प्रति 1000 पुरुषों पर 912 महिलाएं, ये तो उत्तर प्रदेश का लिंगानुपात है। देखो हम हमेशा हम कहते हैं ना कि भाई अनुपात का मतलब क्या हो जाएगा, या फिर आप ये भी कह सकते हैं कि लिंगानुपात किसको कहते हैं। तो 1000 पुरुषों पर स्त्रियों की संख्या कितनी है, ठीक है, यही तो कहलाता है लिंगानुपात। तो याद रखेंगे कि यूपी का कितना हो जाएगा, ये 912 तो कहाँ का हो गया, यूपी का हो गया, ठीक है। अगर यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा गया है कि भारत का लिंगानुपात क्या था, तो भारत का क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी 943। अच्छा, सबसे अच्छा लिंगानुपात कौन से स्टेट का है, तो आप कहेंगे मैम केरला का। तो ये कित-, किसका हो जाएगा, ये हो जाएगा केरला का 1084। और अगर हम से, हम ये कहें कि सबसे कम लिंगानुपात कौन से स्टेट का है, तो सबसे कम लिंगानुपात हो जाएगा हरियाणा का, हरियाणा का, ठीक है भाई। हाँ जी, तो प्रति 1000 पुरुषों पर 879 यहाँ पर क्या हो जाएंगे, महिलाएं। ऐसे ही तो निकालते हो लिंगानुपात, 1000 मेल है तो फीमेल कितनी हो जाएंगी, 943। ये इंडिया का है। कभी-कभी पूछा जाता है कि यूपी का लिंगानुपात भारत के लिंगानुपात से ज़्यादा है या कम है, तो आपका आंसर क्या बनता है कि मैम कम है, ठीक है। हाँ जी, आंसर क्या बनेगा, तो आंसर आप लोगों का बनता है कि मैम कम है। अच्छा ये बताओ, यूनियन टेरिटरी में सबसे अच्छा लिंगानुपात जो है वो किसका है? मैंने कल या परसों ही पढ़ाया था। यूनियन टेरिटरी में सबसे अच्छा लिंगानुपात, सबसे अच्छा लिंगानुपात, लिंगानुपात, हाँ जी, कौन सी ऐसी यूनियन टेरिटरी है जहां का लिंगानुपात सबसे अच्छा है? One zero three seven, one zero three seven. बाकी दमन और दीव की अगर हम बात करते हैं तो वहाँ का सबसे कम है 618, ठीक है। लेकिन अगर हम यूनियन टेरिटरी की बात करते हैं 1037, तो आंसर आपका क्या बनता है, दिल्ली किस, इधर आओ दिल्ली वालों, कैसे दिल्ली आंसर दे रहे हो तुम लोग बेटा, नलायक हो रखे हो। चलो, तो आंसर आपका क्या बनेगा, पुदुचेरी, ठीक है भाई। हाँ जी, पुदुचेरी, डन है। बाल लिंगानुपात में अरुणाचल प्रदेश सबसे अच्छा है, ठीक है। भारत का बाल लिंगानुपात 912, अगर 0 से 6 वर्ष का पूछ ले, 0 से 6 वर्ष का, या हम ये कह सकते हैं कि बाल लिंगानुपात 6 वर्ष, या जिसको हम कहते हैं बाल लिंगानुपात, बाल लिंगानुपात कितना हो जाएगा, तो आप क्या कहते हैं मैम 912। लेकिन अगर हम बात करें कि सबसे अच्छा बाल लिंगानुपात किसका है, तो अरुणाचल प्रदेश का, अरुणाचल प्रदेश का कितना, हाँ जी, अरुणाचल प्रदेश की अगर हम बात करें तो अरुणाचल प्रदेश का कितना हो जाएगा, 972, है ना, nine seven two, nine seventy two. हाँ, बाल लिंगानुपात का मतलब होता है जीरो से लेके छह वर्ष तक के बालकों का और बालिकाओं का लिंगानुपात। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि मणिपुरी शास्त्रीय नृत्य के मर्दाना पहलू को किसके रूप में जाना जाता है? रास के नाम से, परेंग के नाम से, माइबा के नाम से, या फिर अगर हम बात करते हैं चोलोम के नाम से। सबसे पहले तो मणिपुरी नृत्य कहाँ का हो जाएगा मैम? ये हो जाएगा मणिपुर का। मणिपुरी कहाँ का है? तो मणिपुरी हो जाएगा मणिपुर का। और यहाँ पे जो नृत्य के मर्दाना पहलू को जाना जाता है वो किस नाम से जाना जाएगा? तो भाई यहाँ पर आपको दिख रहा होगा चोलोम, यानी ऑप्शन आपका क्या बनेगा? डी बिल्कुल एकदम करेक्ट आंसर बनेगा चोलोम। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहा है? साओ जाओ त्योहार मुख्य रूप से निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य के कैथोलिक ईसाइयों द्वारा मनाया जाता है? तो ये तो हमने बहुत बार पढ़ा हुआ है, तो इसमें तो सोचने की बात ही नहीं है। अगर हम बात करते हैं साओ जाओ त्योहार, याद है आपको? गोवा। हाँ जी, चिखल कालो मिट्टी महोत्सव की भी अगर हम बात करें तो चिखल कालो मिट्टी महोत्सव भी कहाँ का हो जाएगा? तो वो भी हो जाएगा गोवा का। नेक्स्ट क्वेश्चन है नीरू स्वामी पिल्लई और राजा रत्नम पिल्लई, पिल्लई पिल्लई जहां पर भी मिलेगा आंसर आपका क्या बनता है? नाद स्वरम। अच्छा मुझे ये बताओ कि नाद स्वरम को जीआई टैग मिला है, लेकिन ये प्रोडक्ट कहाँ का है? अभी नहीं, वर्ष 2022 में इसको क्या मिल चुका है? जीआई टैग मिल चुका है नाद स्वरम को। तो अगर हम नीरू स्वामी पिल्लई की बात करेंगे तो इनका संबंध किससे हो जाएगा? नाद स्वरम से। बहुत बार पूछा जाता है इनका नाम, तो आप लोगों को क्या रखना है? ध्यान रखना है। हाँ जी, नाद स्वरम कहाँ का होगा? तो मैम नाद स्वरम हो जाएगा तमिलनाडु का। कहाँ का? तमिल तमिलनाडु का हो जाएगा नाद स्वरम। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है सिंगलीला राष्ट्रीय उद्यान जो है ये आपको कहाँ पे देखने को मिलेगा? तो जहाँ पर आपको गोरुमारा देखने को मिलेगा, जहाँ पर आपको बुक्सा देखने को मिलेगा, जहाँ पर आपको सुंदरबन देखने को मिलेगा। तो अगर हम बात करते हैं सिंगालीला राष्ट्रीय उद्यान निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? केरल है, कर्नाटक है, छत्तीसगढ़ है, या फिर अगर हम बात करें वेस्ट बंगाल। तो करेक्ट आंसर आपका क्या बनेगा? करेक्ट आंसर आपका बनेगा वेस्ट बंगाल। ऑप्शन हमारा डी बिल्कुल ठीक है। निम्नलिखित में से किस अधिकार को चौवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा मूल अधिकारों की सूची से हटा दिया गया था? सबसे पहले तो आपको ये बताना है कि चौवालीसवें संविधान संशोधन के टाइम पर, मतलब ये जो चौवालीसवां संविधान संशोधन हुआ था, ये हुआ किनके टाइम पर था? हाँ हाँ, सुंदरवन, बुक्सा, गोरुमारा, जल्दापारा, ये सारे के सारे कहाँ के हैं? तो ये सारे के सारे जो हैं वो वेस्ट बंगाल के ही हो जाएंगे। फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1978, हाँ जी 1978, बिल्कुल एकदम ठीक कहा। फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1978, 1978 इंदिरा गांधी जी के समय में हुआ था। चलो, तो संपत्ति का अधिकार क्या कर दिया गया था? हटा हटा दिया गया था, राइट टू प्रॉपर्टी, और इसको कौन से आर्टिकल में पहुंचाया गया? आर्टिकल 300 ए में।
300 ए में, और इसको क्या बना दिया गया भाई? वैधानिक अधिकार, कानूनी अधिकारी बनाया गया था ना। स्वतंत्रता का अधिकार अगर हम बात करें आर्टिकल 19 से 24, आर्टिकल 19 से 22, 19 से 22, 19, 20, 21, 22। समानता का अधिकार आर्टिकल 14 से 18, आर्टिकल 14 से 18। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार आर्टिकल 25 से 28, 25 से 28। इतना आप सभी को क्या होना चाहिए, पता होना चाहिए। हालांकि ये तो कॉमन है, इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है कि जो अलग हो या जो नया हो। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा कि भारत के योजना आयोग को नीति आयोग द्वारा प्रतिस्थापित किया गया या फिर हम कह सकते हैं कि रिप्लेस किया गया कब? तो हम हमेशा आपसे पढ़ाते हैं कि भाई पहले प्लानिंग कमीशन था, लेकिन बात है फर्स्ट ऑफ जनवरी 2015 की, जब प्लानिंग कमीशन के स्थान पर क्या आ गया, योजना आयोग, सॉरी योजना आयोग के स्थान पर क्या आ गया, नीति आयोग। ठीक है, हाँ जी, भारत के योजना आयोग, योजना आयोग को नीति आयोग द्वारा प्रतिस्थापित किया गया 2015, फर्स्ट ऑफ जनवरी 2015। आपको पता होना चाहिए कि हेड हमेशा कौन होता है, जो भी देश का पीएम होगा वो हमेशा इसका क्या होगा, हेड होगा, है ना। एक उपाध्यक्ष होता है, एक सीईओ होता है। इस समय उपाध्यक्ष कौन हो जाएंगे, तो सुमन के बेरी, और अगर हम सीईओ की बात करेंगे तो बीवीआर सुब्रमण्यम। ठीक है, भारत का थिंक टैंक किसको कहा जाता है, तो मैम नीति आयोग को ही भारत का थिंक टैंक कहा जाता है। आज का पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, यानी कि tenth of January, tenth of January तक के जितने भी करंट अफेयर है वो सारी की सारी हम क्या करेंगे इस वाले सेशन में कवर करेंगे। अच्छा, आज एक इम्पॉर्टेंट डे भी है, जरा बताओ आज कौन सा दिन है, क्योंकि आज 10 जनवरी है ना, तो 10 जनवरी को हम लोग जो है वो कौन सा दिन मनाते हैं, बताओ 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 बताओ। हाँ जी, 10 जनवरी को कौन सा दिन मनाते हैं? इधर आओ, आज एनआरआई डे है, ऐसा घुमा के लगाएंगे ना कान के नीचे। विश्व हिंदी दिवस है भैया आज। हाँ जी, विश्व हिंदी दिवस है आज, विश्व हिंदी दिवस, विश्व हिंदी दिवस है ना, या हम कह सकते हैं कि आज क्या हो जाएगा मैम, वर्ल्ड हिंदी डे। आज का पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा, 22 साल बाद भारतीय रक्षा मंत्री ने 2 दिवसीय ब्रिटेन यात्रा, अ, ब्रिटेन यात्रा की है। इनका नाम आप सभी को बताना है कि इस समय हमारा जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है ना वो किसके पास है, ministry of defence, ministry of डिफेंस ये किन के पास है? हम ऑप्शन पढ़ देते हैं भाई। अगर आप बात करो राजनाथ सिंह जी हैं, अमित शाह जी हैं, निर्मला सीतारमन है, तो आपका आंसर आएगा मैम अमित शाह जी के पास तो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स है, ministry of home affairs, home affairs, या हम कह सकते हैं कि इनके पास तो गृह मंत्रालय है, गृह मंत्रालय। अगर आप निर्मला सीतारमण की बात करोगे, इनके पास तो फाइनेंस मिनिस्ट्री है, यानी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, या हम ये कह सकते हैं कि वित्त मंत्रालय है इनके पास, वित्त मंत्रालय। तो जो करेक्ट आंसर आपका बनेगा वो क्या बनेगा? राजनाथ सिंह। भाई जो ब्रिटिश पीएम है ऋषि सुनाक, उनसे मिलेंगे, और वहाँ के जो विदेश मंत्री है David Cameron, David Cameron, Cameron ये वहाँ के क्या हो जाएंगे? रक्षा मंत्री, रक्षा मंत्री कहाँ के? ब्रिटेन के, ब्रिटेन के। प्लस अगर हम बात करते हैं ऋषि सुनाक से इन्होंने क्या करी है? मुलाकात करी है, ब्रिटिश पीएम है ना ऋषि सुनाक, ऋषि सुनाक। डन है। तो आंसर हमारा क्या बन गया? राजनाथ सिंह जी जो हैं वो बिल्कुल एकदम आपका 110% करेक्ट आंसर बन गया। डन है। हाँ जी, राजनाथ सिंह बिल्कुल एकदम आपका ठीक आंसर है। चलें भाई, विभिन्न मुद्दों पर द्विपक्षीय चर्चा को बढ़ावा देना है। अब सीधी सी बात है, गए हैं तो कुछ ना कुछ तो करके आए होंगे, ठीक है। लेकिन हमें यही याद रखना है कि राजनाथ सिंह जी आफ्टर 22 इयर्स यानी कि 22 साल के बाद ब्रिटेन की यात्रा करने वाले जो हैं, मतलब अपने कार्यकाल के समय में इन्होंने जो यात्रा करी है वो पहली बार करी है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, हालांकि आप इन्हें देख सकते हैं, ऐसा हो नहीं सकता आप इन्हें जानते ना हो, आप इन्हें जानते हैं बहुत अच्छे से। अच्छा, इन्होंने सियोम ब्रिज का उद्घाटन किया था, जरा याद करने की कोशिश करो। हाँ जी, सियोम ब्रिज का भी इन्होंने उद्घाटन किया था, सियोम पुल या सियोम ब्रिज, सियोम पुल या सियोम ब्रिज। तो आंसर आपका क्या बनेगा? अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश। क्योंकि हमने हमेशा आपको बताया है कि जब हम जुआरी ब्रिज की बात करेंगे या जुआरी पुल की, तो ये हो जाएगा कहाँ पर? गोवा में, ठीक है। लेकिन जब हम सियोम पुल की बात करेंगे तो बेटा जी सियोम पुल कहाँ पर होगा? तो वो हो जाएगा आपका अरुणाचल प्रदेश में। जनवरी 2024 में शेख हसीना ऐतिहासिक बार बांग्लादेश के प्रधानमंत्री पद के लिए चुनी गई है। साथ ही में एक देश का नेतृत्व करने वाली सबसे लंबे समय तक ये पहली महिला बनी है। तो अगर हम बात करते हैं शेख हसीना जी की, शेख हसीना, शेख हसीना। बेटा जी ये कौन सी बार बांग्लादेश की क्या बनी है प्रधानमंत्री? Third time, fourth time, fifth time या फिर अगर हम बात करते हैं सिक्स्थ टाइम, तो आंसर आपका क्या बनेगा मैम? ये फिफ्थ टाइम, फिफ्थ टाइम बांग्लादेश की क्या बनी है प्रधानमंत्री, बांग्लादेश की पीएम ये बनी गई है। अच्छा ये बताओ इनकी पार्टी का नाम क्या है? हालांकि इनकी जो पार्टी है वो लगातार फोर्थ टाइम जीत करके फिर सत्ता में आई है। इनकी जो पार्टी है, बताएं जरा पार्टी का नाम क्या है इनकी? बेटा तुम्हें तो सब पता होता है, ऐसा मैं मान के चलती हूँ। मैं तो सिर्फ तुम्हारा रिवीजन कराने आती हूँ, मैं तुम्हें कुछ पढ़ाने आती हूँ क्या नया? किसी को ऐसा लगता है कि मैम तुम्हें नया पढ़ाने आती हैं? ना ना बेटा, आवामी लीग है ना, इनकी पार्टी का नाम क्या होगा? आवामी लीग, आवामी लीग। डन है। लगातार फोर्थ टाइम, लगातार फोर्थ टाइम ये वापस आई है कहाँ पर? सत्ता में। ठीक है भाई, चलिए तो आंसर आपका क्या बन गया? फिफ्थ टाइम, बिल्कुल एकदम आपका करेक्ट आंसर है, ऑप्शन आपका सी बिल्कुल ठीक है, डन है। हालांकि बांग्लादेश स्वतंत्र कब होता है? बांग्लादेश 1971, कैपिटल यहाँ की क्या हो जाएगी? तो आंसर आपका क्या बनेगा मैम? ढाका यहाँ की जो है वो कैपिटल है, यानी ढाका यहाँ की राजधानी है। नेक्स्ट की तरफ हम लोग चलते हैं। तो भाई ये डे आप लोगों को याद है, इंडिया और बांग्लादेश के बीच में फ्रेंडशिप डे मनाया जाता है, मैत्री दिवस। मैत्री दिवस इंडिया और बांग्लादेश के बीच में मैत्री दिवस मनाया जाता है सिक्स्थ ऑफ दिसंबर को। ये हमें क्या होना चाहिए, ये हमें जो है वो पता होना चाहिए। हालांकि आप सबको पता है कि जब भारत आज़ाद हुआ तो भारत को जो आज़ादी मिली वो दो हिस्सों के रूप में मिली, एक तो इंडिया और एक पाकिस्तान। ठीक है, अब एक वेस्ट पाकिस्तान था, एक ईस्ट पाकिस्तान था। आगे चल करके ये जो ईस्ट पाकिस्तान है यही क्या बन जाता है, बांग्लादेश बन जाता है। लेकिन बांग्लादेश को आज़ादी ऐसे ही नहीं मिली। बांग्लादेश की हेल्प किसने करी? अपने प्यारे भारत ने, इंडिया ने। हालांकि इंडिया पहले तो डायरेक्ट हेल्प नहीं कर पा रहा था, लेकिन जब बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान खुद प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी से, इंदिरा गांधी जी से मिलने आए तो इंदिरा गांधी जी ने जो है वो डायरेक्टली क्या करी, इनकी हेल्प करी और एक ऑपरेशन लॉन्च किया गया। कौन सा ऑपरेशन? ऑपरेशन जैकपॉट। ठीक है, ऑपरेशन जैकपॉट। और फिर आगे चल करके 1971 में एक नए देश का निर्माण होता है, जिसको हम आज क्या कहते हैं, जिसको आज हम कहते हैं मैम बांग्लादेश।
बांग्लादेश। ये आप सभी को क्या होना चाहिए भाई, पता होना चाहिए। ऑपरेशन जैकपॉट, हाँ जी ऑपरेशन जैकपॉट। बाकी बोंगो सागर एक्सरसाइज बांग्लादेश के साथ होती है। और इसके अलावा अगर हम बात करते हैं तो संप्रीति एक्सरसाइज, ठीक है, तो संप्रीति और बोंगो सागर किसके साथ होती है, हमारी बांग्लादेश के साथ होती है। अगला क्वेश्चन है, क्रिस्टोफर नोलन की ओपनहाइमर और जेसी आर्मस्ट्रॉन्ग की ड्रामा सीरीज है सक्सेशन, इन्होंने गोल्डन अवार्ड्स में शीर्ष स्थान जीता है। गोल्डन ग्लोब का आप लोगों को क्या बताना है, एडिशन बताना है। सबसे पहले तो हमें ये बताना चाहिए कि मैम ये जो गोल्डन ग्लोब्स अवार्ड हैं ये होते क्या हैं बेटा, अंतर्राष्ट्रीय फिल्म और टेलीविजन दोनों, अंतर्राष्ट्रीय फिल्म, अंतर्राष्ट्रीय फिल्म, अंतर्राष्ट्रीय फिल्म और टीवी शोज के लिए, है ना, और टेलीविजन सीरीज के लिए, सीरीज के लिए कौन सा अवार्ड दिया जाता है, तो आप कहेंगे golden globe award, golden globes award, ठीक है, गोल्डन ग्लोब्स अवार्ड। एडिशन आप सबको बताना है, इस बार इनका जो संस्करण है वो कौन सा है। हालांकि 1944 से इसकी शुरुआत होती है, इंटरनेशनल अवार्ड फंक्शन है ये एक, ठीक है, 1944 से इसकी क्या होती है शुरुआत, 1944 से ये स्टार्ट होते हैं। यहाँ पे आपको शायद कुछ दिख रहा होगा, कुछ दिखने का मतलब होता है कि बेटा 51 वाला, तो आपको पता है ना international Emmy award, international, international Emmy award, Emmy award 2023 में इनका संस्करण कौन सा था, तो 23 में इनका संस्करण था 51 वाला। क्या तुम्हें याद आ रहा है भाई जो ग्रैमी अवार्ड दिए गए हैं, है ना, इनका एडिशन कौन सा था, सिक्सटी फिफ्थ वाला ग्रैमी अवार्ड या ग्रैमी पुरस्कार, ठीक है, ग्रैमी पुरस्कार। नाइन्टी फिफ्थ वाले जो हैं ये ऑस्कर अवार्ड थे, ऑस्कर अवार्ड थे, ठीक है, ऑस्कर अवार्ड। अच्छा, ग्रैमी अवार्ड होंगे कि रेमन मैग्सेसे अवार्ड होंगे? फिर रेमन मैग्सेसे अवार्ड का कौन सा एडिशन था, रेमन मैग्सेसे अवार्ड बताएं जरा, रेमन मैग्सेसे अवार्ड का जो है वो कौन सा संस्करण था? मैडम थोड़ा तेज पढ़ाओ। <laughs> सही बात है।
चले, हाँ जी, सिक्सटी फिफ्थ वाला। तो जो करेक्ट आंसर आपका बन गया वो क्या बन जाएगा? ऑप्शन से बिल्कुल ठीक है, एट वन एटी वन, ठीक है, एट वन एटी वन। आगे बढ़ते हैं। हालांकि ये जो अवार्ड्स हैं उनमें आप देख सकते हैं कि जो एमा स्टोन है, है ना, एमा स्टोन ने पुअर थिंग्स में बेला बैक्स्टर के किरदार के लिए मोशन पिक्चर, म्यूजिकल या कॉमेडी में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का खिताब जीता। वहीं पर सीलियन मर्फी का नाम भी आप क्या रख सकते हैं, याद रख सकते हैं। हालांकि हमें इनका एडिशन ही याद रखना है, बाकी बेस्ट एक्टर और एक्ट्रेस का नाम आप लोगों को क्या रखना है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा, स्वामित्व योजना के माध्यम से भूमि प्रशासन में डिजिटल परिवर्तन पहल के लिए किस मंत्रालय को सर्वश्रेष्ठ इनोवेशन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? हम ये कह सकते हैं कि ये जो स्वामित्व योजना है ना, इसका जो संबंध है वो किस मंत्रालय से है, ठीक है, क्योंकि ये जो स्वामित्व योजना है इससे हम बोल सकते हैं भूमि प्रशासन में डिजिटल परिवर्तन पहल के लिए सर्वश्रेष्ठ इनोवेशन पुरस्कार जो है वो प्राप्त किया है। तो मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है, मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस है, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन है या मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज है। तो जो आपका करेक्ट आंसर बनता है कि भाई स्वामित्व योजना किसकी है, स्वामित्व योजना किसकी हो जाएगी ma'am? Ministry of Panchayati Raj की हो जाती है ये। ऑप्शन हमारा डी बिल्कुल ठीक है। शायद आपको याद होगा, ये मैंने पहले भी आपको पढ़ाई है, है ना, लेकिन मतलब जो मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज है उसको ऐसा ही अवार्ड जो है वो 2023 में भी दिया गया था, आपको शायद याद होगा, एक बार मैं बताती हूँ। देखो, स्वामित्व की अगर हम बात करते हैं तो नागरिक केंद्रित सेवाएं प्रदान करने के लिए उभरती प्रौद्योगिकी का उपयोग श्रेणी में ई गवर्नेंस 2023 के लिए 23 के राष्ट्रीय पुरस्कारों में प्रेस्टिजियस स्वर्ण पुरस्कार भी स्वामित्व योजना ने जीता था। उस समय भी मैंने आपसे यही पूछा था कि जो स्वामित्व योजना है वो किसकी है, तो आपने क्या कहा था मैम, पंचायती राज मंत्रालय की हो जाएगी स्वामित्व योजना। नेक्स्ट की तरफ हम चलते हैं, स्वामित्व गांव का सर्वेक्षण और ग्रामीण क्षेत्रों में उन्नत प्रौद्योगिकी के साथ मानचित्रण पंचायती राज मंत्रालय की एक केंद्रीय क्षेत्र की योजना है स्वामित्व। घरेलू निर्मित क्रूज जहाज एडोरा मैजिक सिटी का संबंध जो है ये किस देश से है? हम ये बोल सकते हैं कि ये डोमेस्टिकली बिल्ट है, नाम इसका क्या हो जाएगा, एडोरा मैजिक सिटी। तो ये अपनी पहली यात्रा पर रवाना हुआ है। आपको बताना है इसका जो संबंध है वो कहाँ से है, चाइना है, जापान है, ऑस्ट्रेलिया है, या फिर अगर हम बात करें यूएई। बेटा मैं तो बहुत स्पीड से पढ़ा दूंगी, लेकिन तुम उस स्पीड से पढ़ो तब तो बात बने, ठीक है। खैर आंसर आपका क्या बनेगा, ये जो एडोरा म्यूजिक सिटी है ये कहाँ का हो जाएगा? सबका आंसर गलत आ रहा है बेटा, सी फॉर चाइना एकदम आपका करेक्ट आंसर है, ऑप्शन आपका ए। अगला क्वेश्चन है, प्रवासी भारतीय दिवस जो मनाया जाता है ये कब मनाया जाता है? तो छः जनवरी है, आठ जनवरी है, नौ जनवरी है, या फिर अगर हम बात करें दस जनवरी है। प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है कब? हाँ जी, प्रवासी भारतीय दिवस 2003 में इसकी क्या होती है, शुरुआत होती है। प्रवासी भारतीय दिवस प्रवासी भारतीय दिवस 2003 में इसको क्या किया गया, शुरू किया गया। 2003 में शुरू हुआ ये। विदेश मंत्रालय का कार्य कार्यक्रम है ये, विदेश मंत्रालय का, विदेश मंत्रालय का एक कार्यक्रम के तौर पर इसको क्या किया जाता है, सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। हाँ जी, तो आंसर आपका क्या बनेगा, टेन नाइन्थ ऑफ जनवरी, क्योंकि 9 जनवरी को ही महात्मा गांधी जी साउथ अफ्रीका से लौटे थे, 9 जनवरी 1915 को ही। लेकिन आप लोगों को ये दिमाग में थोड़ा सा आना चाहिए कि मैम लास्ट टाइम तो आपने पढ़ाया था कि इसका सेवनटीन्थ वाला जो समिट है वो इंदौर में आयोजित किया गया था। सेवनटीन्थ वाला समिट या सेवनटीन्थ वाला सम्मेलन 2023 में कहाँ पर आयोजित किया गया है, इंदौर में, इंदौर में। और एज अ चीफ गेस्ट के तौर पर भारत कौन आए थे, यानी कि मुख्य अतिथि के तौर पर, मुख्य अतिथि के तौर पर तो आप कहेंगे भाई जो गुआना के प्रेसिडेंट थे इरफान अली तो आए थे, गुआना के राष्ट्रपति है ना कौन, इरफान अली, इरफान अली। तो दिमाग में सवाल आना चाहिए ना मैम इस बार ऐसा क्यों नहीं हुआ। इस बार ऐसा इसलिए नहीं हुआ कि 2015 में ये डिसाइड किया गया कि हम जो सम्मेलन करेंगे या हम जो मीटिंग करेंगे, सम्मेलन या मीटिंग, सम्मेलन ये हर दो साल में एक बार करेंगे, हर दो साल में, दो साल में एक बार, दो साल में एक बार। दिवस तो हर साल मनाया जाएगा, लेकिन जो सम्मेलन होगा या जो समिट होगा या जो कार्यक्रम होगा वो हर दो साल में एक बार आयोजित किया जाएगा। तो 2023 में हो गया, अब 2023 के बाद कब होगा, 2025 में होगा, ठीक है। तो इसीलिए हमें ये वाला जो है वो सम्मेलन याद रखना है कि सत्रहवां सम्मेलन कब हुआ था, तो 2023 में। अच्छा, इसका जो प्रोग्राम हुआ था वो कहाँ पे हुआ था, मध्य प्रदेश इंदौर में, ठीक है। हाँ जी, हाँ जी, 2025 में जो होगा ना वो एटीन्थ वाला होगा। और ये डिसीजन कब लिया गया, तो 2015 में ये जो डिसीजन है वो लिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, जरा ध्यान से देखिएगा। किसने एआई ओडिसी नामक एक पहल शुरू करने की घोषणा की है? गूगल है, माइक्रोसॉफ्ट है, इंफोसिस है, या फिर अगर हम बात करें टीसीएस। देखो एक लाख डेवलप डेवलपर्स को एआई टूल और एप्लीकेशन में प्रशिक्षित करना जो है वो मेन एम है। कुल मिलाकर के आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को ही प्रमोट करना हमारा जो है वो मेन एम है या मेन उद्देश्य है। तो अगर हम बात करते हैं कि किसने एआई ओडिसी नामक एक पहल शुरू करने की घोषणा करी है, हमें बस कि देखो स्टेट का नाम लिखा होता तो हम उड़ीसा लगाते, डेफिनेटली हमारा उड़ीसा होता, लेकिन यहाँ पे स्टेट मैंने मेंशन ही नहीं करा। तो जो करेक्ट आंसर आपका बनेगा वो क्या बनेगा बेटा, माइक्रोसॉफ्ट बनेगा। सबका आंसर गलत आ रहा है, ठीक है।
चलो, तो आंसर आपका क्या बनता है? माइक्रोसॉफ्ट, यानी ऑप्शन आपका बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है, माइक्रोसॉफ्ट। केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल ने इंडस फूड 2024 प्रदर्शनी का उद्घाटन किया है। इस बार का इसका जो एडिशन है वो कौन सा है? तो इंडस फूड 2024, सीधी सी बात है भाई, इसका उद्घाटन जो है वो किसके द्वारा किया गया? पीयूष पीयूष जी के द्वारा, या हम ये कह सकते हैं कि पीयूष गोयल के द्वारा। इसका संस्करण कौन सा होगा? फिफ्थ है, सिक्स्थ है, सेवेंथ है, या फिर अगर हम बात करेंगे एट्थ वाला। तो बस इसका एडिशन याद रख के आप आगे बढ़ जाएंगे कि मैम इसका एडिशन कौन सा हो जाएगा, सेवेंथ वाला इसका एडिशन जो है वो हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 17 से 20 जनवरी 2024 तक भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2023 का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? तो विज्ञान में पाई हुई अपनी उपलब्धियों या फिर हमने जो जो उपलब्धि पाई है उनको हमें प्रमोट करना है या उनको हमें क्या करना है, प्रोत्साहित करना है। तो आंसर आपका क्या बनेगा? 17 से 20 जनवरी 2024 तक भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2023 का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? फरीदाबाद हरियाणा, क्योंकि फरीदाबाद हरियाणा की ही अगर हम बात करते हैं तो सूरजकुंड हस्तशिल्प मेला भी आपको यहीं पे देखने को मिलेगा। तो करेक्ट आंसर आपका क्या बनेगा? फरीदाबाद हरियाणा एकदम आपका करेक्ट आंसर बनेगा। ऑप्शन हमारा बी बिल्कुल ठीक है, फरीदाबाद हरियाणा। ठीक है, अमृतकाल में विज्ञान और प्रौद्योगिकी सार्वजनिक आउटरीच, ये 2023 की इसकी 24 की क्या हो जाएगी थीम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य की रहने वाली सुचे, सुचेता सतीश ने एक ही कॉन्सर्ट के दौरान सबसे अधिक भाषाओं में गाने का नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है? हमें बस एक नाम याद रखना है, सबसे ज़्यादा लैंग्वेजेस में इन्होंने क्या किया है, एक ही कॉन्सर्ट में गाने गाए हैं। तो सुचेता सतीश, अब ये जो सुचेता सतीश सतीश हैं ये बिलोंग कहाँ से करती हैं? तो केरला है, कर्नाटक है, उत्तराखंड है, या फिर अगर हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश। बताने का हल्का सा कष्ट करें भाई आप लोग। हाँ जी, तो अगर हम बात करते हैं सुचे आ, सुचेता सतीश, तो करेक्ट आंसर आपका क्या बनेगा? करेक्ट आंसर आपका बनेगा केरल, यानी ऑप्शन आपका ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा केरल। किस राज्य में स्थित कालाहांडी विश्वविद्यालय का नाम बदल करके मां मणिकेश्वरी विश्वविद्यालय कर दिया गया? इस क्वेश्चन पे रुकेंगे एक सेकंड के लिए। हाँ, ये जो कह रहे थे मैम ज़्यादा स्पीड, बेटा क्लास तो मैंने एक घंटे में या पचास पचपन मिनट में मैंने 120 क्वेश्चन भी कराए हैं, ठीक है, तो स्पीड की बात तो ना ही करी जाए तो ज़्यादा अच्छा होगा। खैर क्वेश्चन देखिएगा कि किस राज्य में स्थित कालाहांडी विश्वविद्यालय का नाम बदल करके मां मणिकेश्वरी विश्वविद्यालय कर दिया गया है? उड़ीसा है, गुजरात है, राजस्थान है, या फिर अगर हम बात करते हैं कर्नाटका। नाम तो इतने चेंज हुए हैं 2023 में कि अलग से एक टॉपिक बन जाए भाई, नेम चेंज इन 2023। तो करेक्ट आंसर आपको बनेगा भाई जो कालाहांडी विश्वविद्यालय है ये कहाँ पर है? राजस्थान है। हाँ जी, राजस्थान हो जाएगा। अरे नलायको, राजस्थान नहीं होगा। आंसर आपका क्या बनता है? ऑप्शन है, यानी उड़ीसा बिल्कुल एकदम आपका ठीक आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुस्तक फोर स्टार्स ऑफ डेस्टिनी ये किस पूर्व सेना प्रमुख की आत्मकथा है? अगर आप क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ोगे तो आपको इसका आंसर क्वेश्चन में ही मिल जाएगा, आपको ऑप्शन देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी।
मतलब कि ऑप्शन एलिमिनेट आप वैसे कर दोगे। क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि पुस्तक फोर स्टार्स ऑफ डेस्टिनी किस पूर्व सेना प्रमुख की आत्मकथा है? मतलब अपने टेन्योर के समय में इन्होंने जो जो देखा वो सब किस में लिखा, एक बुक में लिखा, और उस बुक को नाम क्या दिया? तो बुक को नाम दिया भाई कि फोर स्टार्स ऑफ डेस्टिनी, ठीक है, फोर स्टार्स ऑफ डेस्टिनी। अब क्वेश्चन में ऑलरेडी मेंशन है कि भाई पूर्व सेना प्रमुख, देखो ये ध्यान से, पूर्व सेना प्रमुख, या फिर हम बोल सकते हैं कि फॉर्मर आर्मी चीफ। फॉर्मर का मतलब क्या हो सकता होगा कि जो पहले कभी आर्मी चीफ रहे हो। तो आपका आंसर कैसे बनेगा? देखो मनोज पांडे जी जो है वो तो एट ए टाइम प्रेजेंट में है, यानी कि 2024 में जो है आर्मी के हेड हैं। 2024 में इंडियन आर्मी के क्या हो जाएंगे, हेड हो जाएंगे। अच्छा, नेवी के इस समय हेड कौन है? तो मैम आर हरि कुमार, ये इस समय नेवी के हेड हैं, ठीक है। अगर हम विवेक राम चौधरी की बात करेंगे तो ये इस समय एयरफोर्स के हेड हैं, एयरफोर्स के हेड है। तो जो हमारा आंसर बनता है वो बनता है जनरल मनोज मुकुंद नरवणे। ऑप्शन आपका क्या बनेगा? डी बिल्कुल ठीक है, मनोज मुकुंद नरवणे, ठीक है, मनोज मुकुंद नरवणे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, दिव्यांगों के सशक्तिकरण के लिए छह दिवसीय इंटरनेशनल पर्पल फेस्टिवल शुरू हुआ है, और ये जो पर्पल फेस्टिवल है ये कहाँ पर शुरू हुआ है? आठ से लेकर के तेरह जनवरी तक। तो गोवा है, गुजरात है, हरियाणा है, या फिर अगर हम बात करेंगे हिमाचल प्रदेश। हाँ जी, पर्पल फेस्टिवल का आयोजन हुआ है, और जब हम पर्पल फेस्टिवल की बात करेंगे मैम गोवा बिल्कुल एकदम आपका करेक्ट आंसर बनेगा, गोवा। अगला क्वेश्चन है, लोगों को सुलभ परिवहन प्रदान करने के लिए मुख्यमंत्री ग्राम गाड़ी योजना किस राज्य में शुरू करी गई है? आपको शायद याद होगा कुछ समय पहले मैंने आंध्र प्रदेश के बारे में आपको बताया था आरोग्य श्री योजना। तो आरोग्य श्री योजना अगर आपसे पूछ ली जाए तो आंध्र प्रदेश बिल्कुल एकदम आपका करेक्ट आंसर बनेगा। लेकिन अगर हम बात करते हैं कि मुख्यमंत्री ग्राम गाड़ी योजना, यानी कि जो लोग दूर रहते हैं या हम बोल सकते हैं कि सुदूर गांव में भी आ, फैसिलिटीज़ को क्या किया जा सके, प्रमोट किया जा सके, ठीक है। तो मुख्यमंत्री ग्राम गाड़ी योजना, और ये कहाँ की होगी? तो ये हो जाएगी मैम झारखंड की। ऑप्शन आपका सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है, झारखंड। अगला क्वेश्चन है, देश के पहले स्वस्थ, स्वच्छ और हाइजेनिक फूड स्ट्रीट प्रसादम का लोकार्पण किया गया है कहाँ पर? मतलब इन्होंने कुल मिला के पर्टिकुलर एक जगह जो है वो बना दी है जहाँ पर आप लोगों को बिल्कुल बढ़िया से स्वस्थ है, स्वच्छ है और हाइजेनिक जो स्ट्रीट फूड होते हैं ना वो आपको मिलेंगे। तो ये कहाँ पर? नासिक है, उज्जैन है, प्रयागराज है, हरिद्वार है। अगर आप थोड़ा सा ऑप्शन को देख पाएँ तो आपको एक बात समझ आएगी। क्या? हाँ जी, एक बात आपको समझ आनी चाहिए, और वो कौन सी बात है? हाँ जी, कौन सी बात है?
इसका एडिशन भी एक बार आप मेंशन कर लेना, इसका नाइन्थ वाला एडिशन है, नाइन्थ वाला एडिशन है, है ना। कभी पूछ ले या कंफ्यूज हो जाओ तो नाइन्थ वाला एडिशन आप क्या रखोगे, ध्यान रखोगे। हाँ जी, यहाँ पे सभी जगह आपको क्या देखने को मिलेगा, चारों जगह आप लोगों को कुंभ देखने को मिलेगा, मिलेगा ना। भारत में चार जगह कुंभ लगता है। आंसर आपका क्या बनेगा, उज्जैन एमपी, बिल्कुल एकदम आपका ठीक आंसर है, उज्जैन एमपी। नेक्स्ट देखिएगा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बारह जनवरी को स्वामी विवेकानंद की जयंती पर राष्ट्रीय युवा महोत्सव का उद्घाटन करेंगे, लेकिन ये कहाँ पर करेंगे? राष्ट्रीय युवा महोत्सव का उद्घाटन जो किया जाएगा ये कहाँ पर किया जाएगा? सत्ताईसवां संस्करण होगा इसका। हाँ जी, एडिशन इसका कौन सा हो जाएगा, सत्ताईसवां संस्करण, क्योंकि 1995 में इसकी क्या होती है, शुरुआत होती है। 1995 से शुरुआत, 1995 से इसको क्या किया गया, शुरू किया गया। और राष्ट्रीय युवा महोत्सव या नेशनल यूथ फेस्टिवल, वैसे राष्ट्रीय यूथ डे हम लोग मनाते कब हैं, national youth day, national youth day, तो आप क्या कहेंगे मैम, ट्वेल्थ ऑफ जनवरी को। और जब हम इंटरनेशनल यूथ डे की बात करते हैं तो वो 12 अगस्त को मनाया जाता है। बिल्कुल, आ, इसका जो पहला वाला मतलब ट्वेंटी सिक्स वाला जो एडिशन था वो कर्नाटका हुबली में आयोजित किया गया था, ट्वेंटी सिक्स वाला एडिशन 2023 में। लेकिन क्वेश्चन में ट्वेंटी फोर्थ पूछा है ना, ट्वेंटी सेवेंथ वाला 12 जनवरी 2024 को नासिक महाराष्ट्र, बिल्कुल एकदम ठीक है, ट्वेंटी सेवेंथ वाला संस्करण, संस्करण तो ट्वेंटी सेवेंथ वाला एडिशन कहाँ पर हो जाएगा आपका, नासिक महाराष्ट्र, बिल्कुल एकदम आपका ठीक आंसर है, नासिक महाराष्ट्र। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने इंदौर, भोपाल और शहरों के लिए आर्द्र भूमि पर रामसर कन्वेंशन के अंतर्गत वेटलैंड सिटी प्रमाणन के लिए भारत से तीन नामांकन प्रस्तुत किए हैं। हमें ये पता होना चाहिए कि मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट ने वेटलैंड सिटी के लिए तीन शहरों के नाम दिए हैं। अब ये जो तीन शहर हैं इसमें से दो तो एमपी के हैं, एक तो इंदौर हो गया, दूसरा हो गया भोपाल। आपको ये बताना है कि तीसरा कौन सा है इसमें से। दो फरवरी 1971 का दिन आपको पता होना चाहिए जब इस पर क्या होते हैं, साइन होते हैं, यानी वेटलैंड जो कन्वेंशन है इस पर साइन होते हैं। वेटलैंड होती क्या है, तो हम हमेशा आपसे कहते हैं कि जहाँ पर भी आपको पानी और मिट्टी एक साथ देखने को मिलेगी या फिर जो दलदला स्थान हो जाएगा वही क्या कहलाता है, वेटलैंड कहलाता है। तो ध्यान से सुनिएगा, दो फरवरी 1971, भाई बिल्कुल आंसर आपका क्या बनेगा? एक तो आपका हो गया इंदौर, दूसरा हो गया आपका भोपाल, और थर्ड की अगर हम बात करेंगे तो मैम थर्ड कौन सा हो जाएगा? उदयपुर, राजस्थान, बिल्कुल एकदम आपका ठीक आंसर है। तो तीनों आपको क्या रखने हैं, ध्यान रखने हैं। और आज का पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, यानी फरवरी मंथ के जो क्वेश्चन है वो फटाफट हम करवा देते हैं आप लोगों को। पहला क्वेश्चन कह रहा है, भारत के दिवंगत chief of defence staff general Bipin Rawat की स्मृति में किस देश के श्रद्धेय श्री मुक्तिनाथ मंदिर में एक बेल लगाया गया है? तो ये भारत के फर्स्ट सीडीएस थे, इनकी याद में एक बेल लगाया गया है, कहाँ पर? नेपाल में। ऑप्शन आपका ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है, नेपाल। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, संयुक्त राष्ट्र के सामाजिक विकास आयोग के बासठवें सत्र का अध्यक्ष किसको चुना गया है? अगर हम बात करते हैं सिक्सटी टू वाला जो सेशन है, United Nation Social Development Commission, तो इसका जो हेड चुना गया था बेटा, ये चुना गया था किसको? रुचिरा कंबोज को, यानी ऑप्शन आपका बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे, अच्छा यूनाइटेड नेशन के जो टोटल ऑर्गन होते हैं वो कितने होते हैं? तो आपने कहा था मैम छह होते हैं। छह कौन कौन से? जनरल असेंबली है, सिक्योरिटी काउंसिल है, ट्रस्टीशिप है, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है, यूएन सेक्रेटरिएट है, इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल जिसको कहा जाता है इकोसोक, ठीक है। आगे चल करके इन्हीं के बहुत सारे पार्ट है जो क्या हो जाते हैं, डिवाइड हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नितिन गडकरी ने कहाँ पर दुनिया के सबसे बड़े और अनोखे दिव्यांग पार्क अनुभूति इंक्लूसिव पार्क की आधारशिला रखी है? तो ये पता होना चाहिए कि सबसे बड़ा दिव्यांग पार्क जो है ये हमें कहाँ पे देखने को मिलेगा। तो बेंगलुरु है, मंगलुरु है, चेन्नई है, या फिर अगर हम बात करते हैं नागपुर। आपको शायद याद होगा कि दिव्यांग पार्क, ठीक है, भारत का सबसे, दुनिया का सबसे बड़ा है ना, दुनिया के सबसे बड़े और अनोखे दिव्यांग पार्क का उद्घाटन कहाँ पर किया गया था? नागपुर, महाराष्ट्र में, यानी ऑप्शन आपका जो है वो डी बिल्कुल करेक्ट आंसर है, नागपुर महाराष्ट्र में। महामारी की तैयारियों के लिए doctor Cyrus Poonawalla centre of excellence की स्थापना कहाँ पर करने की घोषणा करी गई है? जैसे कोविड आया था तो बिना बता के आया था, लेकिन अगर आगे से ऐसा कुछ होता है तो हम अपने आप को पहले से क्या रखें, तैयार रखें। तो भाई हैदराबाद है, बैंगलोर है, मुंबई है, या फिर अगर हम बात करें लखनऊ, तो आंसर आपका क्या बनता है, हैदराबाद, यानी ऑप्शन आपका ए बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दादा साहेब फाल्के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह 2023 में किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड मिला? तो जब हम दादा साहेब फाल्के पुरस्कारों की बात करते हैं तो सर्वश्रेष्ठ फिल्म, देखो फिल्म ऑफ द ईयर 2023 जो चुना गया था वो आर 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 को चुना गया था, लेकिन अगर हम बात करते हैं सर्वश्रेष्ठ फिल्म तो ये चुना गया था कश्मीर फाइल्स को। ऑप्शन आपका डी बिल्कुल करेक्ट आंसर है, कश्मीर फाइल्स। अच्छा, इसमें देखो film of the year R R R हो जाएगा। बाकी बेस्ट एक्टर की बात करोगे रणबीर कपूर, और एक्ट्रेस की अगर हम बात करते हैं तो आलिया भट्ट गंगूबाई काठियावाड़ी के लिए। फरवरी 2023 में छत्रपति शिवाजी महाराज के जीवन पर आधारित शिव सृष्टि थीम पार्क का उद्घाटन किया गया, और ये कहाँ पर? तो शिव सृष्टि थीम पार्क भी आपको महाराष्ट्र में ही देखने देखने को मिलेगा। आंसर आपका क्या बनेगा? Pune Maharashtra, Shiv Srishti theme park. Ajay Banga ये वर्ल्ड बैंक के नए हेड बन गए थे, और इन्होंने किसको रिप्लेस किया था बेटा? इन्होंने डेविड मालपस को जो है वो रिप्लेस किया। तो हमें ये पता होना चाहिए भारतीय मूल के ये अमेरिकी नागरिक हैं, नाम इनका क्या हो जाएगा? अजय बंगा, और इस समय ये वर्ल्ड बैंक के क्या हैं, नए हेड हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, नीति आयोग का नया सीईओ अपॉइंट किया गया है, जरा बताएं किसको अपॉइंट किया गया है?
क्या नाम हिंदी में पढ़ूं मैं? बेटा नाम तो ऑलरेडी हिंदी में पढ़ रही हूँ मैं। देखो जरा, ये राजेश बिंदल लिखा है, बीवीआर सुब्रमण्यम लिखा है, परमेश्वरन अय्यर लिखा है और एमवी सुचिंद्र कुमार लिखा है। तो तो एमवी सुचिंद्र कुमार हमारा कोई वास्ता नहीं है, राजेश बिंदल हमारा कोई वास्ता नहीं है। हमें केवल इतना बताना है कि जो नए सीईओ बने हैं वो कौन बने हैं नीति आयोग के। तो आपका आंसर क्या बनता है मैम? बीवीआर सुब्रमण्यम जो है ये नए सीईओ बने हैं। ऑप्शन आपका बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, चौबीस फरवरी दो हज़ार तेईस को प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना ने चार साल पूरे किए हैं, इसको कब शुरू किया गया था? जो दो दो हजार रुपए की तीन किश्तें आती हैं ना प्रधानमंत्री कृषक सम्मान निधि योजना के तहत, तो उसको शुरू कब किया गया था? प्रधानमंत्री कृषक सम्मान निधि योजना 2023 में चार साल पूरे करे, यानी कि तेईस चौबीस ना, देखो उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस, हाँ उन्नीस से बीस, बीस से इक्कीस, इक्कीस से बाईस, बाईस से तेईस, हाँ ठीक है। तो आंसर आपका क्या बनेगा? आंसर आपका बनेगा 24 फरवरी 2019, बिल्कुल एकदम आपका ठीक आंसर है ना, 24 फरवरी 2019 आंसर आपका क्या बनेगा? ऑप्शन हमारा सी बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा, 24 फरवरी 2019। आगे चलते हैं, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान में अपना पहला चिंतन शिविर कौन आयोजित करेगा? तो हमें सिर्फ काजीरंगा नेशनल पार्क याद रखना है, असम में है और मिनिस्ट्री ऑफ आयुष के द्वारा इसको शुरू किया गया था। Federation of international chambers of commerce and industry FICCI के महासचिव के रूप में अपॉइंट किया गया है और ये किन्हें अपॉइंट किया गया था? फिक्की के सेक्रेटरी जनरल अपॉइंट हुए हैं और फिक्की के जो सेक्रेटरी जनरल अपॉइंट हुए हैं उनका नाम हो जाएगा शैलेश पाठक, यानी ऑप्शन आपका ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में शिवमोगा हवाई अड्डे का उद्घाटन किया है? बेटा इसका आंसर करें, जो शिवमोगा हवाई अड्डा है या शिवमोगा एयरपोर्ट जो है ये आपको कहाँ पे देखने को मिलेगा? ऑप्शन है तेलंगाना, वेस्ट बंगाल, असम या फिर अगर हम बात करते हैं कर्नाटका। अगर ऑप्शन में गोवा होता तो आप थोड़े से कंफ्यूज हो सकते थे या हल्की सी कंफ्यूजन बनती थी, लेकिन ऑप्शन में गोवा नहीं है। तो जो करेक्ट आंसर हमारा बनेगा वो क्या बनेगा? कर्नाटका। शिवमोगा हवाई अड्डा कहाँ पर है मैम? कर्नाटका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय वायुसेना किस देश के रॉयल एयरफोर्स के वाडिंगटन एयरफोर्स बेस में अभ्यास कोबरा वॉरियर में भाग लेने के लिए रवाना हुई है? ये अभी का नहीं है, ये 2023 का है। हमें ये बताना है कि ये जो कोबरा वॉरियर एक्सरसाइज है इसका आयोजन कहाँ पर किया गया था 2023 में? तो कोबरा वॉरियर एक्सरसाइज का आयोजन यूनाइटेड किंगडम या फिर जिसको हम ब्रिटेन कह देते हैं, है ना, जिसको आप इंग्लैंड कह देते हैं, तो ये यूनाइटेड किंगडम है, फिनलैंड है, स्वीडन है या फिर साउथ अफ्रीका। तो कोबरा वॉरियर का जो आयोजन किया गया था ये कहाँ पर किया गया था? ब्रिटेन में या फिर यूके आपका एकदम करेक्ट आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, प्रसिद्ध मोहिनीअट्टम नृत्यांगना और पद्म भूषण पुरस्कार विजेता कनक रेले का निधन हो गया था 2023 में। फरवरी 2023 में कनक रेले का जो संबंध था वो कहाँ से था?
हमें ये तो पता चल गया कि कनक रेले जो हैं वो भरतनाट्यम, ठीक है, लेकिन कनक रेले का जो संबंध है वो कहाँ से हो जाएगा? हम ये कहाँ से बिलोंग करती थी? गुज गुज गुजरात से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनवरी 2023 में मुख्यमंत्री आवासीय भूमि अधिकार योजना किसने शुरू करी है? तो भाई देखो ध्यान से सुनो, ऑप्शन में उड़ीसा नहीं है, तो जब उड़ीसा नहीं है, तेलंगाना नहीं है, तो एमपी ऑटोमेटिक आंसर बनेगा आपका। डन है, तो आंसर आपका क्या बनेगा? मध्य प्रदेश। जनवरी 2023 में मुख्यमंत्री आवासीय भूमि अधिकार योजना किस राज्य में शुरू हुई थी? तो ये शुरू हुई थी मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश के नए सीएम का नाम तो बताओ फटाफट से सारे के सारे कि मध्य प्रदेश के जो नए सीएम हैं वो कौन हैं? हाँ जी, जैसे भजन लाल शर्मा ये राजस्थान के हैं, लेकिन कभी कभी फ्लो फ्लो में हमारे मुंह से आज भी अशोक गहलोत निकल जाता है, ठीक है, लेकिन हमें ये पता है कि अब वो चेंज हो गए, हालांकि एमपी के भी चेंज हो गए, लेकिन कभी कभी मामा की नगरी मुंह से जो है वो बोलते बन जाता है। मोहन यादव जी जो है वो क्या बने हैं? नए सीएम बने हैं कहाँ के? एमपी के। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, भारतीय वायुसेना में लड़ाकू इकाई या फाइटर यूनिट की कमान संभालने वाली जो फर्स्ट फीमेल ऑफिसर बनी है, इनका नाम आपको बताना है। तो भावना कांत है, अवनी चतुर्वेदी है, मोहना सिंह है, या फिर अगर हम बात करते हैं शालिजा धामी। तो याद करने की कोशिश करें, फाइटर यूनिट की कमान संभालने वाली जो फर्स्ट फीमेल बनी है, इनका नाम क्या हो जाएगा बेटा? इनका नाम हो जाएगा शालिजा धामी। ऑप्शन आपका जो है वो डी बिल्कुल एकदम करेक्ट आंसर है, ठीक है, ऑप्शन आपका डी। अब कुछ चीज़ें हैं जो मुझे लगता है कि आपको करानी चाहिए, क्योंकि एट्थ ऑफ जनवरी का फटाफट से हम लोग क्या कर लेते हैं, रिवीजन कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, भारत किस देश में विशिष्ट व्यापार क्षेत्र भारत पार्क स्थापित करेगा? मतलब कि आउट ऑफ इंडिया भी इंडिया का सामान जो है वो आपको मिल जाएगा अगर आप भारत के बाहर कहीं पर रहते हैं। तो आंसर आपका क्या बनेगा मैम? यूएई। ऑप्शन आपका ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है, यूएई। विश्व युद्ध अनाथ दिवस मनाया गया है और ये कब मनाया गया है? एक जनवरी, चार जनवरी, पाँच जनवरी या छह जनवरी? तो आंसर आपका क्या बनता है? छह जनवरी, विश्व युद्ध अनाथ दिवस, six of January. Next question है, किस राज्य सरकार द्वारा राज्य के सभी प्राथमिक और माध्यमिक स्कूलों को शामिल करने के उद्देश्य से गुणोत्सव कार्यक्रम शुरू किया गया है? गुणोत्सव कार्यक्रम की जो शुरुआत हुई थी ये कहाँ पे हुई थी? तो ए वाला यानी असम बिल्कुल एकदम आपका ठीक आंसर है। अच्छा, किस राज्य में एक से पाँच जनवरी तक पांच दिवसीय चदुम्बी महोत्सव मनाया गया है? तो ये जो फेस्टिवल है ये भी कहाँ पे सेलिब्रेट किया गया था? असम बिल्कुल एकदम आपका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के कैबिनेट ने रानी दुर्गावती अन्न प्रोत्साहन योजना को मंजूरी दी है? दस रुपए आपको जो है वो प्रोत्साहन राशि मिलेगी एक केजी मोटे अनाज पर। तो अगर हम बात करते हैं रानी दुर्गावती अन्न प्रोत्साहन योजना, तो ये शुरू करी गई है मध्य प्रदेश मोहन यादव जी के द्वारा। बैटरी चालित वाहनों के लिए सबसे अधिक पंजीकरण के साथ कौन सा राज्य है जो कि अग्रणी बना हुआ है? तो हालांकि महाराष्ट्र इसमें टॉप पर है, तमिलनाडु ने रिप्लेस कर दिया है गुजरात को, इतना आपको पता होना चाहिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, भारतीय ओलंपिक संघ ने रघुराम अय्यर को अपना मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया है। इसकी स्थापना कब होती है? यानी इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन का जो फॉर्मेशन हुआ है, एक साल से ये पद जो है वो खाली था, अब फाइनली इसको हेड मिल गए हैं। नाम इनका क्या हो जाएगा? रघुराम अय्यर। तो करेक्ट आंसर आपका क्या बनेगा? 1937, बिल्कुल एकदम आपका ठीक आंसर है। किसने पृथ्वी विज्ञान योजना का अनावरण किया है? तो अगर हम बात करते हैं पृथ्वी विज्ञान योजना, नरेंद्र मोदी जी हैं, किरण रिजिजू हैं, भूपेंद्र यादव है, या फिर अगर हम बात करेंगे योगी आदित्यनाथ। तो पृथ्वी विज्ञान योजना, बिल्कुल भाई सुबह सात बजे होती है बेटा। देखो यहाँ टाइमिंग लिखी हुई है कि मैम सुबह सात बजे आपकी क्लास जो है वो होती है। तो आंसर आपका क्या बन गया? नरेंद्र मोदी, बिल्कुल एकदम आपका ठीक आंसर बन गया। इसरो का आदित्य एल वन सैटेलाइट, इसरो का आदित्य सैटेलाइट एल वन पॉइंट के हेलो ऑर्बिट में इंसर्ट हो गया है। इसे कब लॉन्च किया गया था? तो 2 सितंबर 2023 को इसको क्या किया गया? लॉन्च किया गया है। छह सितंबर दो हज़ार, छह जनवरी 2024 को ये अपने पॉइंट पर पहुंच गया। अच्छा, एडिडास चीन के बाहर एशिया में अपना पहला और एकमात्र वैश्विक क्षमता केंद्र स्थापित करेगा और ये कहाँ पर स्थापित करेगा? तो चेन्नई में इसकी स्थापना करेगा। आज का होमवर्क का क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर, तो आप इसका आंसर क्या करिएगा? होमवर्क में करिएगा। बाकी कल मैंने फेस्टिवल आपको करवा दिए थे, वो जो वीडियोस वाला सेक्शन होता है, आज हम उसमें आपको ऑर्गेनाइजेशन कराएंगे जो आपके इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है ना, फॉर्मेशन कब हुआ और उनका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, आज रात आठ बजे वीडियोस वाले सेशन में। तो आप उसको भी एक बार क्या कर लेना, ज़रूर देख लेना जिन्होंने नहीं देखा। बाकी पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, है ना। तो ये आपका टेलीग्राम ग्रुप है, आप लिंक सॉरी आप स्कैनर से स्कैन करके भी इसको क्या कर सकते हो, ज्वाइन कर सकते हो। तो ये बाय रिया मैम, ठीक है भाई। तो आज के सेशन को हम लोग क्या करते हैं, यहीं तक रखते हैं। बाकी कोशिश करते हैं कल से, और ये जो संख्या एकदम बढ़ने के बाद वापस घटी है, इसका रीज़न हमको थोड़ा सा कम समझ आया या मुझे समझ ही नहीं आया अभी तक, ठीक है। या तो फिर हम ये मान के चलें कि नहीं हम सिर्फ अपना देखते हैं। आप अपने फ्रेंड्स को भी तो इन्फॉर्म कर सकते हो ना कि भाई सुबह सात बजे क्लास होती है, उसमें आना चाहिए आप लोगों को। गलत बात है ना। मैम मैराथन कब होगी? बेटा मैराथन ले चुकी हैं मैम आप लोगों की, हम मैराथन आपको ऑलरेडी करवा चुके हैं, ठीक है। चलो तो आज के सेशन को हम लोग क्या करते हैं, यहीं तक रखते हैं। होप सो सेशन को आपने खूब एंजॉय किया होगा। बाकी मुलाकात करते हैं कल सुबह सात बजे। अपना ध्यान रखो, स्वस्थ रहो, मस्त रहो, हंसते रहो, खिलखिलाते रहो और ऐसे ही सीखते रहो मेरे साथ और पूरी टीम के साथ। अगला सेशन रीजनिंग का है, तो रीजनिंग के सेशन को ज़रूर ज्वाइन करें।